बोलते हैं कलरफुल यूयान फ्लावर। बोलते हैं कि इन्हें लगा भी नहीं था कि इस फ्लावर को ये मतलब इतने वर्षों बाद और पहली बार देखेंगे, इनके बारे में इन्होंने बस सुना ही रहता है। ये बोलते हैं कि मैं तुम्हारी हेल्प से किंग युवान को एक एंजल विंग्स भी बना सकता हूँ। मतलब ऐसा फील होता है जैसे लगता है कि किंग युवान एक एंजल है, पर अभी भी ये इस बात को जियान को नहीं बताते हैं। ये पिंक फ्लावर भी गोल्डन ड्रैगन किंग का ऑरा मतलब सेंस करके अब थोड़ा बहुत इसमें भी चेंजेस आने लगते हैं। इस फ्लावर को मतलब चारों तरफ से वो एविल जो चेन्स रहते हैं उन्होंने बांधा रहता है। बेसिकली ये जो काम किया रहता है वो एविल क्लैन वालों ने किया रहता है। अब ये भी जो फ्लावर रहता है ये बेसिकली उन सात जो ब्लैक चेन्स होते हैं उनसे छूटने के लिए स्ट्रगल कर रहा होता है। इस समय जियान की बॉडी पर गोल्डन ड्रैगन किंग भी पूरी तरह से काबू पा करके अपना जो एंशियंट ऑरा रहते हैं वो रिलीज कर दिए रहते हैं। इस समय जो ये एविल ऑरा रहती है बेसिकली जो वाइट लाइट रहती है आसपास इस फ्लावर के उसको कंप्लीटली सप्रेस कर दी रहती है। पर इस दौरान एंशियंट जो ड्रैगन किंग रहते हैं वो अपने एक पावरफुल सक्शन फोर्स के कारण इस ब्लैक लाइट को धीरे धीरे डेवोर करने की कोशिश करने लगते हैं, मतलब एब्जॉर्ब करने की कोशिश। ये ब्लैक लाइट जो रहती है बेसिकली इसलिए एब्जॉर्ब कर रही थी जो व्हाइट लाइट को, ताकि इनके जो चेन्स हैं फिर से और ज़्यादा स्ट्रांग हो सके। ये जो सेवन ब्लैक चेन्स रहती है ये भी गोल्डन ड्रैगन किंग को फील करके बहुत ही ज़्यादा हैरान हो जाते हैं। बोलते हैं गोल्डन ड्रैगन किंग ये यहाँ पर क्या कर रहा है। धीरे धीरे जो इसका पावर रहता है बेसिकली गोल्डन ड्रैगन किंग के वॉर्टेक्स में एब्जॉर्ब होने लगता है। फाइनली मतलब इनकी जो भी एनर्जी रहती है ब्लैक एनर्जी, इसको एब्जॉर्ब करने के बाद गोल्डन ड्रैगन किंग फिर से जियान की बॉडी उसको वापस लौटा देते हैं। जियान भी इस बार गोल्डन ड्रैगन किंग के पावर को सेंस करके बहुत ही ज़्यादा हैरान हो जाता है। जियान को पर एक बात की और भी चिंता होती है क्योंकि गोल्डन ड्रैगन किंग ने बेसिकली एविल पावर को एब्जॉर्ब कर लिया था, तो क्या इनकी बॉडी पर फर्क नहीं पड़ेगा? तो गोल्डन ड्रैगन किंग इसको बताते हैं कि तुम्हें चिंता करने की जरूरत नहीं है, मैं पहले उसको रिफाइन करूंगा, उसके बाद ही मतलब उनकी पावर को एब्जॉर्ब करूंगा, अभी मैंने उनको बस स्टोर कर लिया है। ये बोलते हैं कि जब यहाँ का मैटर फिनिश हो जाएगा तो मैं कल्टीवेट करूंगा और वहाँ पे जाके मतलब रिट्रीट के दौरान इस पावर को एब्जॉर्ब करूंगा। उसके बाद ये लोग इस युवान जो युयान फ्लावर रहता है उसको ध्यान से देखने लगते हैं। जो फ्लावर रहता है इसका कलर उस समय मतलब उस ब्लैक चेन्स के द्वारा सप्रेस होता है। अब ये बहुत ही अच्छा मतलब ब्रिलियंस इसके अंदर से निकल रहा होता है। जियान भी इस सीन को देखकर मतलब बहुत ही ज़्यादा दंग रहता है। बेसिकली जो ब्लैक चेन्स रहते हैं पहले ये इस फ्लावर के जो एनर्जी रहता है उसको भी एब्जॉर्ब कर रहे होते हैं, पर अब ये फ्लावर क्योंकि इसको हीलिंग फ्लावर भी कहा जाता है तो धीरे धीरे अब ये अपनी बॉडी को हील कर लिया था। इसी हीलिंग मतलब एनर्जी का फायदा उठाकर वो जो एलियन रेस वाले रहते हैं मतलब एविल क्लैन वाले उस ब्लैक चैन को लगातार इसी पावर से हील करते रहते थे। गोल्डन ड्रैगन किंग जियान को बताते हैं कि तुम्हें अपना मतलब जो प्यूरिफाइंग डेमोनिक लोटस फ्लेम है यानी उसको यूज करके इसकी पावर को और भी ज़्यादा बढ़ाना होगा, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा वीक हो गया है और तुम्हारा जो फ्लेम है उसको ये बंदा मतलब ये जो फ्लावर है बहुत ही ज़्यादा पसंद करता है, इससे इसके जो पावर है और भी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएंगे। जियान इस मतलब कि जो फ्लावर रहता है इसको अपने स्टोरेज रिंग में रख देता है, पर इस दौरान ये अपने डिफरेंट फ्लावर्स को मतलब इसको जो फायर रहता है उसको दे करके इसको धीरे धीरे नरिश कर रहा होता है, मतलब इसका लेवल बढ़ा रहा होता है। फायर एनर्जी के कारण इस युवान फ्लावर का जो मतलब स्पिरिचुअलिटी रहता है वो धीरे धीरे इंक्रीज होने लगता है। इस फ्लावर की जो सातों कलियां रहती है जो अभी बंद रहती है, धीरे धीरे मतलब इस फायर के कारण एक कली खिल जाती है, दूसरी भी खिल जाती है। इस दौरान गोल्डन ड्रैगन जियान से कहते हैं कि हमें यहाँ से निकलना पड़ेगा। इधर मतलब यूरो का सीन दिखाया जाता है जो बाहर मतलब इस आइलैंड पर खड़ी रहती है और यहाँ पर एक बाल्ड मैन आ जाता है और बोलता है वो बंदा जियान कहाँ पर है। यहाँ पर मतलब जो यूरी रहती है बेसिकली जियान का वेट कर रही है लेक के किनारे। ये भी इस समय जियान के लिए काफ़ी ज़्यादा चिंतित रहती है क्योंकि इसे जियान की चिंता रहती है तो ये लेक के मतलब काफ़ी डीपेस्ट पार्ट में चली जाती है। एक हज़ार मीटर जाने के बाद इसको भी फील होता है कि अब ये इसके आगे नहीं बढ़ सकती है। थोड़ी देर मतलब इस लावा वर्ल्ड के बाहर जियान का वेट करती है, पर ये जानती है कि अब ये ज़्यादा देर तक होल्ड नहीं कर पाएगी तो ये अपने मतलब बाहर फिर से आ जाती है। पर इस दौरान इसका जो सोल पावर रहता है काफ़ी ज़्यादा एग्जॉस्ट हो गया रहता है। जैसे यूरो मतलब इस लेक के बाहर आती है वहीं पर ये बाल्ड मैन खड़ा हो रहता है जो जियान से थोड़ी देर पहले ही फाइट किया रहता है। हालांकि जो बाल्ड मैन रहता है वो थ्री स्टार डाउडी के इंटरमीडिएट लेवल पर रहता है और अपनी यूरो भी थ्री स्टार डाउडी की वॉरियर रहती है। ये इससे बचकर भाग सकती थी पर इसका सोल पावर एग्जॉस्ट होने के कारण ये आसानी से इसके द्वारा पकड़ी जाती है। यूरो फिर भी मतलब इस बंदे को जियान का पता नहीं बताती है। अभी इस दौरान इस लेक के बीच में से जियान अपना एंशिएंट रूलर लिए खड़ा रहता है और इसमें से एक भयंकर मतलब डाउकी रिलीज हो रही होती है और इसका निशाना सीधा उस बाल्ड हेडमैन की तरफ होता है, मतलब वो गंजे आदमी की तरफ। जियान की आवाज़ मतलब चारों ओर गूंज जाती है। बोलता है जियान की उस लड़की को छोड़ दो। जियान इस समय थ्री स्टार डाउडी के मतलब कि इनिशियल लेवल के पीक पर रहता है और यहीं वहीं ये बंदा थ्री स्टार डाउडी के इंटरमीडिएट लेवल पर रहता है। इस बंदे का नाम मूलर होता है। ये जियान को देखकर एक अलग ही स्माइल देता है। जियान के स्ट्रेंथ को इजीली मतलब सी थ्रू कर सकता था, पर ये जानता था कि जियान इससे वीक है। सभी लोग इस बात से हैरान रहते कि जो बंदा था बाल्ड हेड, इसका जो बॉडी गार्ड था यानी मूलर, वो भी एक मतलब बाल्ड हेड ही था, पर वो भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्गर था। बात की जाए तो क्योंकि ये मूलर जो रहता है वो डाउडी के इंटरमीडिएट लेवल पर रहता है थ्री स्टार के, तो ऑब्वियसली ये जियान से थोड़ा सुपीरियर हुआ। ऐसा सबको लगता है कि ये बंदा जियान से जीत जाएगा। जियान इस बंदे से पूछता है कि तुम मेरे फ्रेंड को मतलब क्यों पकड़ के रखे हो। ये बंदा तुरंत ही मतलब जो बाल्ड हेड होता है वो जियान की तरफ देखता है और बोलता है कि वो जो क्रेसेंट मून है ना वो मुझे दे दो इस लड़की के बदले में। ये बंदा मूलर भी अब जियान के उस एंशिएंट रूलर से और जियान के बॉडी से एक टेरिफाइंग ऑरा को फील कर सकता था और अंदर से ये भी थोड़ा भय इससे खा रहा था। हालांकि ये जियान से स्ट्रांग होता है। जियान भी इस गैप को कम करने के लिए अपना थ्री मिस्टीरियस फायर चेंज को एक्टिवेट कर लेता है। जियान का भी स्ट्रेंथ अब इंटरमीडिएट लेवल पर पहुंच जाता है। इस सीन को देखकर यहाँ पर जो भी लोग रहते हैं वो दंग रह जाते हैं। ये जो बाल्ड मूलर रहता है वो जियान के बढ़े हुए स्ट्रेंथ को देखकर बोलता है वैसे भी तुम एक एक्सटर्नल सोर्स का यूज़ कर रहे हो अपना स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए, तो मेरा जो स्ट्रेंथ जो सच में मतलब इंटरमीडिएट लेवल पर है तुम मुझसे फाइट नहीं कर सकते। इस दौरान ये अपना मतलब जो एक स्पीयर रहता है वो बाहर निकाल लेता है। बाल्ड हेड का जो ऑरा रहता है एक डार्क गोल्डन कलर का दिख रहा होता है और ये काफ़ी मतलब पावरफुल होता है। ये बोलता है आओ मैं तुम्हें मजा चखाऊं थ्री स्टार डाउडी लेवल के एक इंटरमीडिएट लेवल का जो सच में इंटरमीडिएट लेवल पर है उसका पावर क्या होता है। ये तुरंत ही अपना जो स्पीयर रहता है वो जियान की तरफ लॉन्च कर देता है। इस स्पीयर से निकलने वाली जो लाइट रहती है मानो रेड लाइट जो पूरे आकाश को कवर कर लेती है और जो मतलब यहाँ से लाइट निकल रही थी इसका भी जो ऑरा रहता है काफी तेजी से जियान के बॉडी के वाइटल पॉइंट्स की तरफ बढ़ने लगता है। जियान इस बंदे के अटैक को देखकर हंसता है, उसके अंदर बिल्कुल भी हिचक नहीं होती और डर होता है। जियान का जो रूलर रहता है मतलब जो एंशिएंट रूलर, इस पे 23 कलर की रेज ऑफ लाइट दिख रही होती है।
जो इसका ऑरा था, मतलब जो इसके एंशिएंट रूलर का ऑरा था, काफ़ी भयंकर था और ऐसा लग रहा था मानो दस हज़ार स्टार्स इस पर चमक रहे हों। इसी लेक की सरफेस पे ये जो बंदे का भाला रहता है और जियान का जो रूलर रहता है अचानक से टकराते हैं। आसपास एक भयंकर ही मतलब ध्वनि निकलती है, चारों तरफ ये आवाज़ गूंजने लगती है। आसपास के स्पेस में रिपल्स और मतलब फाइटिंग स्पिरिट जो रहते हैं चारों तरफ फैलने लगते हैं। अभी मतलब ये दोनों अटैक टकराते थे, यहाँ पर आसपास एक भयंकर ही मतलब विध्वंस हो जाता था। रूलर का भी जो वेपन रहता है काफ़ी ज़्यादा वियर्ड रहता है, इसमें से मतलब एक अलग ही स्नो कलर की लाइट निकल रही होती है। जियान भी इसके ऑरा को फील करके समझ जाता है अगर इस बंदे का ये जो वेपन है इतना वियर्ड नहीं होता तो अब तक ये कब का इंजर्ड हो गया रहता। मुलर भी इस समय फील कर सकता था कि जियान का जो एंशिएंट रूलर है ये भी बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेंज है और इसमें एक अलग ही फायर है कि जब भी जियान का मतलब इसका रूलर इससे इसके बॉडी से टकराता है तो ये फील कर सकता था इसकी बॉडी में कई ज़्यादा मतलब इंजर्ड इंजरी आ रही होती है। दोनों के मतलब अटैक के कोलिजन के कारण ये दोनों भी काफ़ी पीछे इस दौरान मतलब ढकेल दिए जाते हैं। सभी लोग इस बैटल को देख करके ये समझ जाते हैं कि ये बंदा मतलब जियान एक काफ़ी स्ट्रांग है। हालांकि ये लोग मुलर के बारे में पहले, पहले से जानते थे, पर जियान यहाँ पर क्योंकि नया था। मुलर भी इस दौरान जियान से कहता है कि मुझे मानना पड़ेगा कि तुम सच में बहुत स्ट्रांग हो। इसके बाद मुलर कहता है क्योंकि जो तुम्हारा जो तुमने एक सीक्रेट मेथड से अपना जो पावर बढ़ाया उसका समय अब लगभग लगभग अंत हो चुका है, तो तुम अब मेरा सबसे टेरिफाइंग पावर मतलब अटैक लेने के लिए तैयार हो जाओ। जियान भी इस दौरान अपनी आंखें बड़ी करके फाइनली अपना जो बॉडी का टेरिफाइंग पावर रहता है वो भी रिलीज कर देता है। मूलर अपने मतलब इस टेरिफाइंग पावर से ऑरा से एक भयंकर मतलब रेड लाइट कलर का व्हील क्रिएट कर लेता है। जियान भी इस अटैक को देखकर थोड़ा हैरान सा रहता है। जायंट रेड व्हील के कारण मतलब जो आसपास का जो ग्राउंड भी रहता है वो भी उसमें भी क्रैक आने लगता है और टेम्परेचर भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। यहाँ पर मौजूद जो भी लोग रहते हैं वो सरप्राइज नहीं होते क्योंकि जो मूलर था वो एक यंग सिटी का लॉर्ड था, तो इसके पास ऑब्वियसली एक इमॉर्टल लेवल की फाइटिंग स्किल्स होगी ही। अभी लोग कहते हैं क्योंकि मूलर एक अच्छे परिवार से तो इसके पास इमॉर्टल लेवल की टेक्निक्स हैं, तो इसका मतलब जियान बहुत ही ज़्यादा मतलब डिसएडवांटेज में होगा क्योंकि बहुत ही कम लोग होते हैं जिनको इमॉर्टल लेवल की फाइटिंग टेक्निक मिलती है। सभी लोग इस समय जियान को मतलब एक सहानुभूति की नज़र से देख रहे होते हैं क्योंकि सबको पता था कि जियान अब शायद यहाँ पर हार ही जाएगा और हो सकता है मारा भी जाए। ये लोग ये भी कहते हैं जियान काफ़ी ज़्यादा मतलब यंग है और एनर्जेटिक है, अगर आज वो इस अटैक को सह गया और यहाँ से बचकर निकल गया तो ये मतलब मतलब आगे जा कर के और भी ज़्यादा पावरफुल बन सकता है। यूरू भी बहुत ही ज़्यादा चिंतित होती है जियान को लेकर की, क्योंकि वो जानती थी अगर जियान इस फाइटिंग टेक्निक से एक बार भी टच हो गया तो जियान का मरना यहाँ पर पक्का है। जियान भी यूरू के एक्शंस को समझ जाता है और वो यूरू की तरफ देखता है और कहता है तुम चिंता मत करो, मैं इसे हैंडल कर सकता हूँ। जियान भी अब तक एक मतलब कि हेवन स्किल की सॉरी इमॉर्टल स्किल की जो एक फाइटिंग टेक्निक रहती है उसे मास्टर कर लिया रहता है। तुरंत ही इस दौरान अपनी जो बॉडी होती है उसको पूरी तरह से मिल्की वाइट फ्लेम से कवर कर लेता है और इसके आसपास का जो फाइटिंग डॉकी रहता है काफ़ी तेज़ी से इंक्रीज करने लगता है और इस फ्लक्चुएशन के कारण मानो जो आसपास का स्पेस भी रहता है वो ट्रेम्बल करने लगता है। इस दौरान मूलर भी जियान की तरफ देखकर कहता है अगर तुम मुझे वो क्रिसेंट मून दे दोगे तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। जियान इसकी बातों को इग्नोर करके अपना जो एंशिएंट रूलर रहता है उसको निकाल लेता है। जियान बेसिकली वही जो सेवन टेक्निक्स रहती हैं इमॉर्टल लेवल की, जो वो इस एंशिएंट रूलर के साथ कुछ समय पहले ही मास्टर किया रहता है, उसी को यूज़ करने वाला होता है। जियान इसकी तरफ देखता है और कहता है तुम इतने वर्दी नहीं हो कि मैं तुम्हें वो जो क्रिसेंट मून है ऐसे ही दे दूँ। ये सुनकर मूलर और भी गुस्से में आ जाता है और ये अपना जो इमॉर्टल फाइटिंग स्किल रहता है यानी मैजिक स्पीयर गोल्डन व्हील वो जियान की तरफ काफ़ी तेजी से लॉन्च कर देता है। जियान तुरंत ही अपना जो seven layered sky shattering ruler रहता है उसका जो फर्स्ट स्टेप रहता है उसको लॉन्च कर देता है। इस एंशिएंट रूलर से तुरंत ही एक फ्लेम पावर जो कि बहुत ही ज़्यादा टेरिफाइंग होती है काफ़ी तेजी से आगे बढ़ने लगती है। इन दोनों के अटैक के कोलिजन के कारण जो आसपास का जो ये खास करके जो लेक रहता है जो अभी बहुत ही ज़्यादा काम रहता है इसमें भी टर्बुलेंस उत्पन्न होने लगते हैं। जियान के मतलब इस समय चेहरे पर भी मतलब खून की कुछ निशाने होती हैं, फिर भी अपने फुल स्ट्रेंथ को यूज करके अपनी बॉडी को स्टेबलाइज कर रहा होता है। इसके तुरंत बाद ही अपने मतलब हैंड साइंस अपने चेंज करने लगता है और इसके बॉडी से एक टेरिफाइंग सोल बाहर निकल जाता है। ये मूलर की तरफ काफी तेजी से बढ़ने लगता है और इसमें एक भयंकर स्पिरिचुअल एनर्जी होती है। मूलर भी इस सीन को देख करके इसकी आंखें भी मतलब दंग रह जाती हैं। फिर जियान ने पहले इसके ऊपर एक इमॉर्टल लेवल का टेक्निक यूज कर दिया रहता है और ये पहले ही थोड़ा इंजर्ड होता है और इसके बाद ये सोल अटैक, इस सोल अटैक के कारण जो मूलर रहता है वो भी खून की उल्टियाँ करने लगता है और इसके सामने जियान अभी काफ़ी ज़्यादा काम होकर खड़े रहता है और साथ में एक वाइल्ड स्माइल भी दे रहा होता है। तुरंत इसके बाद जियान यहाँ भी नहीं रुकता और ये 23 कलर्ड फायर लोटस अपने मतलब आसपास निकाल लेता है और इसको मूलर की बॉडी पर स्मैश कर देता है। इस अटैक के कारण मूलर जो रहता है वो हज़ार फीट दूर फेंक दिया जाता है और ये एकदम खून की उल्टी करने लगता है और इसके अंदर इतना भी हिम्मत नहीं रहता कि ये खड़ा हो पाए। सभी लोग यहाँ पर इस सीन को देखकर समझ जाते हैं कि जियान बहुत ही ज़्यादा टेरिफाइंग है। इस मतलब मूलर का जो बाल्ड मूलर रहता है उसका एक सहायक भी यहाँ पर आया रहता है। वो पूछता है इससे कि यंग सिटी लॉर्ड क्या आप ठीक हैं? मूलर मतलब इस समय कोमा में तो नहीं होता है पर वो बहुत ही ज़्यादा इंजर्ड होता है और जियान की तरफ एक अलग ही मतलब हेट की नज़र से देख रहा होता है। ये तुरंत ही कहता है अपने इस बंदे से कि चलो यहाँ से निकलते हैं, अब शायद हम वो एम्परर ब्लड को पा भी नहीं पाएंगे, क्योंकि ये जानता था कि इसकी बहुत सारी टेक्निक्स मतलब यहाँ पर लोगों ने देख ली और साथ में ये वैसे भी बहुत ही ज़्यादा इंजर्ड है, शायद इसकी जगह पर कोई और इसके मतलब क्लैन से आएगा इस एम्परर ब्लड के लिए। जियान हालांकि चाहता तो ये मुलर को मार सकता था पर जियान यहाँ पर ज़्यादा मतलब दुश्मन नहीं बनाना चाहता था। ये तुरंत ही मतलब इसके पास हालांकि जियान के पास 10 क्रेसेंट मून होते हैं पर ये यूरो को 3 देता और ये यूरो के लिए काफ़ी था। यूरो भी इस समय बहुत ही ज़्यादा हैरान होती कि जियान ने इस मूलर मतलब जो एक पावरफुल बंदा है उसको ईजिली हरा दिया है। उसके बाद भी जियान काफ़ी ज़्यादा काम है। जियान उसके बाद मतलब यूरो से कहता है कि चलो अब हम चलते हैं, मतलब ये जो रुइंस एरिया है उसके डेप्थ में चलते हैं और वहाँ पर जाकर हम थोड़ा रेस्ट लेंगे। यहाँ पर जो भी लोग इस दौरान इकट्ठा हुए रहते हैं इस बैटल को देखने के लिए, ये लोग भी अपने अपने मतलब डेस्टिनेशन के लिए बढ़ने लगते हैं। सबके अंदर मतलब हार्ट में अब तो ये समझ में आ गया रहता है कि जियान से ईजिली फाइट नहीं कर सकते और ना ये इनसे इससे मतलब पंगा ही लेना चाहते थे। यहाँ पर सीन शिफ्ट होता है और ये जो लेक रहता है उससे काफ़ी दूर का एक जगह दिखाया जाता है जहाँ पर एक मैजेस्टिक सोल पावर चारों तरफ फैला हुआ था। यहाँ पर मतलब कुछ अगर छोड़ दिया जाए रैंक मॉन्स्टर के जो हाई लेवल के थे उनको छोड़कर जो मतलब बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मॉन्स्टर्स भी थे वो भी यहाँ पर एक भयंकर स्टोल मतलब सोल प्रेशर फील कर सकते थे। जियान बेसिकली यहाँ पर अपने सोल पावर से अपना जो जो इसके एनर्जी लॉस्ट भी रहती है हेवन और अर्थ से धीरे धीरे एब्जॉर्ब करके रिकवर कर रहा था। यूरो इस सीन को देखकर बहुत ही ज़्यादा दंग थी। बेसिकली ये जो सोल पावर रहता है जिसके कारण कि यहाँ पर जो मॉन्स्टर्स भी रहते हैं बहुत ही ज़्यादा प्रेशर फील कर रहे होते हैं ये जियान का ही होता है। यूरू भी समझ जाती है कि जो जियान का सोल पावर है बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, शायद इसके फादर भी इस भयंकर सोल पावर के अंदर शायद एक प्रेशर फील कर सकते हैं। धीरे धीरे मतलब कुछ मिनटों के बाद जियान अपना सोल पावर धीरे धीरे खत्म कर देता है। यूरू भी समझ जाती है कि जियान अब रिकवर हो चुका है और ये एक भी जियान की तरफ देखकर एक स्माइल देती है। जियान इससे तुरंत ही कहता है कि मैं फील कर सकता हूँ कि यहाँ पर कोई भी ड्रैगन कोर मतलब ड्रैगन डेमन कोर नहीं है, तो हम यहाँ से आगे बढ़ते हैं। हालांकि जियान मूलर से बैटल करके ज़्यादा थका नहीं था, पर ये जानबूझकर यहाँ पर थोड़ा लेट करता है ताकि आगे इसको ज़्यादा ट्रबल न मिले। यूरू इस दौरान जियान को थैंक यू बोलती है उस क्रिसेंट मून ग्रीन फ्रूट के लिए। जियान बोलता है इसके बारे में तुम्हें सोचने की जरूरत नहीं है और ये स्माइल कर देता है। जैसे जैसे इधर समय बीतता है यहाँ पर जो डेप्थ ऑफ द रुइन रहता है यहाँ पर बहुत से मतलब पावरफुल वॉरियर धीरे धीरे इकट्ठा होने लगते हैं। ये सभी लोग इस समय मेन हॉल के पास खड़े होते हैं जहाँ पर एक एंशिएंट स्टोन गेट होता है जो इस समय ब्लॉक होता है। सभी को पता था कि जैसे ये लोग इस एंशिएंट गेट में एंटर कर जाएंगे यहाँ पर इनको बहुत सारे मतलब वेल्थ और ट्रेजर्स, इमॉर्टल लेवल के फाइटिंग स्किल्स भी मिल सकते हैं। ये लोग ये भी जानते थे कि ये लोग खुद से इस मतलब जो स्टोन गेट है उसको ओपन नहीं कर सकते, इन्हें बेसिकली वेट करना पड़ेगा ताकि यहाँ का सील ब्रेक हो जाए और फाइनली ये लोग एंटर कर सके। और शायद इसको मतलब ब्रेक होने में और कम्प्लीटली डिसॉल्व होने में तीन दिन तो कम से कम लगेगी। इधर मतलब इस एंशिएंट रुइंस के आसपास जियान और यूरू इस समय एक बोन फायर मतलब आग जलाकर बैठे होते हैं। जियान यहाँ पर थोड़ा मतलब वो चिकन लेग वगैरह बना के यूरू को देता है। जियान भी मतलब जो एक फायर लेवल का मॉन्स्टर रहता है जो काफ़ी लो लेवल का रहता है उसे पका कर खा रहा होता है। हालांकि अगर बात की जाए एक डाउडी लेवल का वॉरियर अगर कुछ दिन न भी खाए तो उसे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि डाउडी बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं और वो एनर्जी से ही खुद को मतलब हील कर सकते हैं और अपना पेट भी भर सकते हैं। यूरू जियान से इस दौरान बोलती कि तुमने जो ये बारबेक्यू मतलब बनाया था वो काफ़ी मतलब बेकार था, बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं था, पर क्योंकि उसको भूख लगा इसलिए वो खा ली। जियान बोलता है कि हाँ मैं सीख रहा हूँ और धीरे धीरे शायद फ्यूचर में और भी ज़्यादा बेहतर बना सकूँ। दोनों भी बात ही कर रहे होते तो जियान के आसपास एक मतलब पावरफुल ऑरा जियान को फील होता है। जियान समझ जाता है यहाँ पर कोई आ गया है। ये यूरू को सावधान रहने के लिए बोलता है और इसके आसपास का जो हेवनली फ्लेम रहता है जियान तुरंत ही एक्टिवेट कर देता है। जियान तुरंत ही अपने सोल पावर की मदद से उस बंदे को मतलब अपने सोल पावर से लॉक कर लेता है और पूछता है तुम कौन हो। यहाँ से मतलब जियान इस बंदे को फील करता है, वो उधर अपना एक मिल्की वाइट फ्लेम लॉन्च कर देता है। यह आदमी तुरंत इस समय जियान के सामने आ जाता है। ये जियान को बोलता है कि तुम्हारे पास जो क्रिसेंट मून ग्रीन फ्रूट है वो बहुत अच्छा चीज़ है, पर अगर तुम्हारा स्ट्रेंथ इतना ज़्यादा नहीं कि तुम इसे प्रोटेक्ट कर पाओ तो हो सकता है तुम मारे जाओगे। यह आदमी एक आयरन वाटर मतलब टावर के समान लग रहा था, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था। ऐसा लगता है बस ये केवल फाइट ही करना जानता है। ये एक फेरोसियस एप के समान लग रहा होता है। जियान इससे बोलता है हमारे पास ये जो फ्रूट है उसके लिए तुम तुमको मतलब कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। यूरू इस बंदे को जानती थी। अगर बात की जाए उस बंदे का जो इसके पहले जियान से फाइट किया रहता है यानी मूलर, उसको बेसिकली एक हेवन चूजन बंदा बोला जाता था, मतलब कि स्वर्ग का चुना हुआ बंदा, eight great cities of King Cheng में। बात की जाए ये बंदा जो अभी जियान के सामने होता है, इसका नाम होता है सुन मिंग।
और इसको एक फाइटिंग मैनियाक बोला जाता है, मतलब ये बेसिकली बस फाइट ही करना जानता था। और ये बंदा जो होता है थ्री स्टार डाउडी के मतलब सबसे एडवांस लेवल पर होता है। पर जियान फिर भी इससे डरा नहीं होता है, क्योंकि जियान के पास वैसे भी थ्री मिस्टीरियस फायर चेंज होता है और साथ में इसके पास अपना स्ट्रेंज फायर यानी हेवनली फ्लेम और उसके अलावा इसके पास इमॉर्टल लेवल के फाइटिंग टेक्निक भी होते हैं। ये बंदा बोलता है मैं यहाँ पर तुमसे फाइट करने के लिए नहीं आया हूँ, बस बस मैं ये देखने आया था कि तुम्हारे बारे में मैंने बहुत ही इन दिनों सुन रखा है, तो मैं जानना चाहता था कि जितना मैंने तुम्हारे बारे में सुना है क्या तुम सच में उतना पावरफुल हो। इसके बाद ये जियान से इतनी बात करने के बाद मतलब हाथ हैंड साइन बनाता है और तुरंत यहाँ से गायब हो जाता है। ये बस जाते जाते एक बात जियान को बोल के जाता है कि मुझे जब जैसे ही पता चला कि तुम मूलर को हरा दियो जो कि इंटरमीडिएट डाउडी लेवल पर है थ्री स्टार के, और तुम जो अभी मतलब इनिशियल लेवल पर हो, इसके कारण ही मैं थोड़ा ज़्यादा हैरान हो गया था। और ये बोलता है कि तुम एक अच्छे अपोनेंट हो सकते हो अगर हम फ्यूचर में मतलब इसी रूइंस के डेप्थ में अगर मिले तो तब हम डिसाइड करेंगे कि कौन ज़्यादा पावरफुल है। जियान भी इसकी बात को सुनकर स्माइल कर देता है, बोलता है ठीक है हम देख लेंगे। तो गाइस स्टोरी यहीं समाप्त होती है। आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब करोगे।